Welcome back friends, आप सभी का हमारे चैनल में फिर से एक बार स्वागत है। तो हर बार की तरह इस बार भी जो है हम एक नई वैकेंसी के साथ आए हैं जहां पे ऑल ओवर इंडिया के fresher's कैंडिडेट जो है एलिजिबल हैं। तो दोस्तों आज हम जिस डिपार्टमेंट की बात करेंगे उसका नाम आपको सामने दिख रहा होगा, नेशनल Fertilizer Limited. जी हाँ, NFL में जो है वैकेंसीज आ रखी हैं। आने वाले दिनों में दोस्तों मैं इसका प्रीवियस पेपर भी डिस्कस करूँगा अगर आप लोग चाहेंगे तो। आज हम इस वीडियो में इसकी वैकेंसी के बारे में बात करेंगे, साथ ही साथ ये जानेंगे क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, क्या एग्जामिनेशन पैटर्न है, ये सारी चीज़ें आपको मैं इस वीडियो में बताऊंगा। तो बने रहिए आप हमारे साथ, वीडियो पसंद आए जरूर लाइक और शेयर कीजिएगा। सो दोस्तों स्टार्ट करते हैं। तो इसका जो एडवर्टीजमेंट नंबर है दोस्तों zero five oblique two thousand twenty जो है इसका एडवर्टीजमेंट नंबर है। Then दोस्तों यहाँ पे जो वैकेंसीज आ रखी है, मैनेजमेंट ट्रेनी के लिए वैकेंसी आ रखी है, ये एक तरह से परमानेंट जॉब है दोस्तों। तो यहाँ पे अगर बात किया जाए दोस्तों कौन कौन से कैंडिडेट जो है फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं और कितनी नंबर ऑफ पोस्ट है, तो यहाँ पे दोस्तों अगर आप देखोगे सैलरी पैकेज जो है काफ़ी अच्छा दिया जा रहा है। यहाँ पे चालीस हज़ार जो है बेसिक है, एक लाख चालीस हज़ार तक जो है आपका पे स्केल यहाँ पे रखा गया है। तो यहाँ पे दोस्तों केमिकल के, मैकेनिकल के, इलेक्ट्रिकल के, इंस्ट्रूमेंटेशन के, सिविल के और यहाँ पे केमिकल लैब और फायर सेफ्टी में जो है वैकेंसीज आ रखी हैं। दोस्तों यहाँ पे अगर मैं बात करूँ तो अगर आप देखोगे तो यहाँ पे जो मैकेनिकल की सीट है सात सीट है और ये टोटल साठ सीट है दोस्तों। इलेक्ट्रिकल की जो है यहाँ पे चार सीट है, इंस्ट्रूमेंटेशन की पाँच, सिविल के लिए एक यहाँ पे रखा गया है और केमिकल लैब में सात वैकेंसी है और केमिकल में देखेंगे तो आप चार वैकेंसी यहाँ पे टोटल रखी गई है। हालांकि पोस्ट जो है काफ़ी कम है, लेकिन क्या करेंगे दोस्तों, इस बार वैकेंसी जो है आई हुई है लेकिन बहुत ही कम आई है। Then तो दोस्तों यहाँ पे जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया रखी गई है अगर उसकी बात की जाए तो यहाँ पे देखोगे अगर B B Tech B S C engineering candidate जो है फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। सिक्सटी परसेंटेज दोस्तों यहाँ पे रिक्वायरमेंट है मिनिमम, हर एक ब्रांच के लिए यहाँ पे सिक्सटी परसेंटेज रिक्वायरमेंट है। ब्रांच मैंने आपको ऑलरेडी बता रखा है। तो यहाँ पे जो इंस्ट्रूमेंटेशन के कैंडिडेट है दोस्तों यहाँ पे जो है इलेक्ट्रॉनिक एंड कम्युनिकेशन के, इलेक्ट्रॉनिक एंड इंस्ट्रूमेंटेशन के, इलेक्ट्रॉनिक एंड इलेक्ट्रिकल के कैंडिडेट जो है फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। अगर आपने electronic and communication A M I के थ्रू भी कर रखा है तो भी आप जो है यहाँ पे एलिजिबल, तो इसको भी आप ध्यान रखिएगा। ए एम आई ई इसके द्वारा अगर आपने बीटेक कर रखा है तो भी आप फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। Then दोस्तों यहाँ पे जो एज लिमिट रखी है सबके लिए जो है सत्ताईस साल रखी गई है। बाकी दोस्तों यहाँ पे जो, ए, जो केमिकल लैब है इसमें जो वैकेंसी आ रखी है इसमें जो है एम एस सी केमिस्ट्री के कैंडिडेट जो है फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। Then fire safety में दोस्तों आपका बी बी टेक रिक्वायरमेंट है इन the fire safety में और सिक्सटी परसेंटेज जो है सर सबके लिए यहाँ पे मिनिमम रिक्वायरमेंट है जो हो यहाँ पे होना चाहिए। अब दोस्तों बात कर लेते हैं यहाँ पे एप्लीकेशन फ़ी की। तो यहाँ पे दोस्तों एप्लीकेशन फ़ी जो है सात सौ रुपये का एप्लीकेशन फ़ी लिया जा रहा है general O B C E W S candidate के लिए। बाकी कैंडिडेट के लिए यहाँ पे कोई भी एप्लीकेशन फ़ी नहीं लिया जा रहा है। फॉर्म को कैसे अप्लाई करना है, ऑनलाइन अप्लाई करना है, लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप जो वहाँ से फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं या फिर आप जो है national fertilizers limited dot com के करियर में जाके फॉर्म को ईजिली फिलअप कर सकते हो। दोस्तों इसके जो ऑनलाइन exams होगा अगर उसके एग्जामिनेशन सेंटर की बात करें तो यहाँ पे जो एग्जामिनेशन सेंटर रखा गया है जम्मू कश्मीर, भोपाल, चंडीगढ़, दिल्ली एन सी आर, लखनऊ, हैदराबाद, अहमदाबाद, बेंगलोर, भुवनेश्वर, चेन्नई, जयपुर, गुवाहाटी, मुंबई, रायपुर, कोची, विजयवाड़ा जो है इसका एग्जामिनेशन सेंटर है दोस्तों। देन दोस्तों यहाँ पे जो ऑनलाइन एग्जाम होगा उसका पैटर्न अगर मैं बताऊँ तो आपको जो यहाँ पे पैटर्न दे रहा है इसमें जो है आपका टेक्निकल और नॉन टेक्निकल दोनों पेपर आएगा। पेपर का जो लैंग्वेज होगा हिंदी इंग्लिश रहेगा। यहाँ पे दो घंटे का जो है दोस्तों पेपर कंडक्ट होगा जिसमें 150 क्वेश्चन आएंगे। तो 150 क्वेश्चन में दोस्तों 100 क्वेश्चन जो है आपके टेक्निकल यानी कि आपके डिसिप्लिन से पूछे जाएंगे। बाकी जो 50 क्वेश्चन होंगे दोस्तों वो नॉन टेक्निकल होंगे जिसमें general English, quantitative aptitude, reasoning और जनरल नॉलेज अवेयरनेस के क्वेश्चन यहाँ पे पूछे जाएंगे। देन दोस्तों यहाँ पे बहुत एक इंटरेस्टिंग वाली बात है, यहाँ पे जो है कोई भी निगेटिव मार्किंग नहीं रखा गया है जैसा कि यहाँ पे लिखा गया है। तो इसका आने वाले दिनों में अगर आप पेपर रिक्वायरमेंट करते हो तो हम पेपर भी डिस्कस करेंगे। देन दोस्तों अगर आपका इंटरव्यू यहाँ पे सिलेक्ट हो जाते हो तो आपका जो है पर्सनल इंटरव्यू लिया जाएगा। तो ऑनलाइन एग्जाम सेलेक्ट होने के बाद जो है पर्सनल इंटरव्यू, तो पर्सनल इंटरव्यू में देखिए यहाँ पे जो फाइनल सिलेक्शन होगा उसका जो वेटेज है ऑनलाइन टेस्ट का जो है एट्टी परसेंटेज वेटेज रखा गया है और जो पर्सनल इंटरव्यू है उसका ट्वेंटी परसेंटेज वेटेज यहाँ पे दिया जा रहा है। देन दोस्तों आपको मिनिमम यहाँ पे फिफ्टी परसेंटेज लेके आना है तब जाके आप फर्दर इंटरव्यू के लिए बुलाए जाओगे। यहाँ पे सैलरी दोस्तों मैंने आपको स्टार्टिंग बता दिया, काफ़ी अच्छा पैकेज मिल रहा है, ग्यारह लाख का जो है यहाँ पे पैकेज दिया जा रहा है। इनिशियली जो है दोस्तों आपको ट्रेनिंग में रखा जाएगा। ट्रेनिंग के दौरान दोस्तों आपकी जो बेसिक सैलरी होगी वो चालीस हज़ार होगी और जब आपकी ट्रेनिंग कंप्लीट हो जाएगी तो यहाँ पे जो आपका बेसिक हो जाएगा और बाकी जो जोड़ के यहाँ पे आपका ग्यारह लाख पर एनम रहेगा। देन दोस्तों यहाँ पे बॉन्ड भी है, तो बॉन्ड आपका जैसे कि मैं बता दूं यहाँ पे अस्सी हज़ार का आपका बॉन्ड है। ये बॉन्ड आप तब भरोगे जब आप कंपनी में सेलेक्ट हो जाते हो और आप जब तोड़ते हो, मतलब आप दूसरे कंपनी के लिए अप्लाई करते हो या फिर दूसरे कंपनी को छोड़ना चाहते हो तो आपको जो है यहाँ पे अस्सी हज़ार रुपये पेमेंट करना पड़ेगा तीन साल के अंदर। मतलब अगर तीन साल के अंदर अगर आप जॉब छोड़ते हो तब आपको ये बॉन्ड फुलफिल करना पड़ेगा, उससे पहले आपको यहाँ पे बॉन्ड में पैसे देने की जरूरत नहीं है। देन दोस्तों और क्या इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है, अब तो बात कर लेते हैं इंपॉर्टेंट डेट की, ये फॉर्म कब से स्टार्ट हो रहा है, इसकी लास्ट डेट कब है और क्या और इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है। तो यहाँ पे दोस्तों अगर आप इनके लास्ट डेट की बात किया जाए तो यहाँ पे जो फॉर्म है दोस्तों ये आपका स्टार्ट होगा 22 दिसंबर 2020 से और इसकी जो लास्ट डेट रखी गई है दोस्तों 21 जनवरी 2021 रखी गई है। तो इसके बीच में जो है आपको फॉर्म को फिलअप कर लेना है। तो ये इन्फॉर्मेशन थी दोस्तों। आपको हमारा वीडियो कैसा लगा कमेंट करके आप हमें ज़रूर बताएं। इसके साथ साथ दोस्तों चैनल में और भी बहुत सारे videos अपलोड हैं, अगर आप देखना चाहते हैं तो चैनल के प्लेलिस्ट में जाइए या फिर वीडियो सेक्शन में जाइए, आप जो है वहाँ से बहुत सारी वैकेंसीज देख सकते हैं। इसके साथ साथ दोस्तों आप एग्जामिनेशन पैटर्न और बहुत सारी इन्फॉर्मेशन जो है पा सकते हैं। डेली जो है आपको हमारे चैनल में सबसे पहले ऑथेंटिक और जो रियल न्यूज़ है, इन्फॉर्मेशन है आपको मिलती है। तो चैनल को अगर आपने SUBSCRIBE नहीं किया तो चैनल को SUBSCRIBE कर लीजिए। मिलते हैं फिर नए वीडियो के साथ। आज के बस इतना ही। Thanks for watching and listening.